Everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका Cooking Passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ नई रेसिपी शेयर करने के लिए लेकर आ गई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ bharwa parwal recipe शेयर करूंगी और मैं आपको सीक्रेट तरीके बताऊंगी कि आप परफेक्ट तरीके से कैसे बनाएंगे। आपने बहुत सारे तरीके देखे होंगे, बट ये नया तरीका मैं आपके साथ शेयर करूं जो मैं खुद ट्राई करती हूँ, तभी मैंने आपके साथ शेयर किया। मैंने ट्राई किया, जब ये मुझे परफेक्ट तरीका लगा बनाने का, तो मैंने सोचा चलिए आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। और चलिए आपको बता देती हूँ कैसे परवल आपको चाहिए। ऐसे लंबे साइज़ का और फ्रेश परवल ही लेना है आपको। ऐसा नहीं है कि एक दो दिन पुराना रखा हुआ परवल आप लेंगे तो परफेक्ट तरीके से आपकी सब्जी नहीं बनेगी। और आपको ऐसे इसको स्क्रब करके इसका ऊपर का लेयर निकाल देना है और फ्रंट और बैक इसका कट करके हटा देना है। और मैंने ये छोटे साइज़ के चार बॉयल आलू हैं जिन्हें मैंने पोटैटो मैशर से मैश कर लिया है। आप कद्दूकस कर सकते हैं मोटे होल से, बट चंक्स नहीं होने चाहिए। एक बड़े साइज़ का प्याज, चार से पाँच लहसुन का लिया, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च को डालकर मैंने इसे फाइन तरीके से चॉप करके लिया है। आपको प्यूरी नहीं बनाना है पर आप चॉप करके ले सकते हैं। और जो भी इंग्रेडिएंट्स इसमें आप नहीं खाते, जैसे लहसुन है, अदरक है, कुछ भी आप लाइक नहीं करते, प्याज है, तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और मैंने थोड़े से करी लीव लिए हैं, अगर आपके पास हो तो ज़रूर यूज़ करें, ना हो तो स्किप कर लें। थोड़े से धनिया के बीज, थोड़े से सौंफ के बीज, थोड़े से राई के दाने और थोड़े से जीरा और दो पिंच जितना हींग लिया है मैंने। और मैंने ये सब्जी मसाला लिया। फ्रेंड्स, आप किसी ब्रांड का ले सकते हैं। अगर आप सब्जी मसाले का यूज ना करें तो आप भुना जीरा पाउडर, धनिया और पाउडर और गरम मसाला का यूज़ करें। इन मसालों की जगह सब्जी मसाला अगर आप नहीं यूज़ करें तो इन तीन मसालों को आपको यूज़ करना है। अपने मेजर के अकॉर्डिंग आप लें। और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट लिया है, इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। थोड़ा सा कसूरी मेथी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर इन्हेंस होगा। और मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने तीखी लाल मिर्च पाउडर लिया है, इसे भी आप अपने अकॉर्डिंग ही डालें। वन टीस्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून मैंने आमचूर पाउडर लिया। अगर आमचूर पाउडर ना हो तो आप चाट मसाला का भी यूज़ कर सकते हैं या हाफ लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। और चलिए आपको बताते हैं इसे कैसे कट करना है। और फ्रेंड्स, अभी मैं आपको वो सीक्रेट टिप और ट्रिक बताऊंगी कि कैसे आप बनाएंगे। रियली आपको आज तक किसी ने ये तरीका नहीं बताया होगा जो तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप ट्राई करेंगे तो आप शौक हो जाएंगे कि इस तरीके से अगर हम बनाएंगे तो रियली कितना परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो गई ये bharwa parwal recipe. और देखिए, आपको इसका फ्रंट और बैक में तक कट नहीं लगाना है, बीच के सेंटर में ही आपको बस कट लगाना है। और ऐसे आप स्पून से इसे ईजी तरीके से इसका सारा पल्प निकाल लें। आपको बहुत ज़्यादा सख्त हाथों से ये प्रोसेस नहीं करना है, थोड़ा पेशेंस के साथ करना है, जिससे ये आपका परवल फटे नहीं। और आपको देसी परवल नहीं लेने हैं, मैं फिर से आपको रिपीट कर दूं, इसीलिए बोलती हूँ वीडियो को स्किप मत किया करें। और देखिए, मैंने इसे निकाल लिया है सारे परवल से और मिक्स कर लूँगी। अगर आपको लगे बीज बहुत ज़्यादा हार्ड हैं तो आप बीज हटा भी सकते हैं। ये देखिए, बट मेरे बीज ये सॉफ्ट हैं।
आपको देसी परवल नहीं लेना है, नहीं तो आपका रेसिपी परफेक्ट तरीके से नहीं बनेगी और स्टफ़ करने में भी प्रॉब्लम होगी और उसका लेयर भी हार्ड होता है। और जो ये लंबे परवल आप परचेज़ करें वो फ्रेश ही होने चाहिए, ये सब आपको याद रखना। चलिए हम आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं। मैंने कढ़ाई में टू टीस्पून जितना ही ऑयल डाला, बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज आपको नहीं करना और जो भी ऑयल लाइक करते हैं उसका यूज आप कर सकते हैं। गैस का फ्लेम हाई है और गर्म होते ही सबसे पहले मैंने धनिया के बीज, जीरा, सौंफ, राई और हींग को डाला है और करी लीव और क्रैकल होने के बाद मैंने उसमें ओनियन वाले इंग्रेडिएंट्स डाल दिए जो मैंने चॉप करके लिए थे। और इसको अब हम हाई फ्लेम पे ही थोड़ी देर सौते करेंगे जब तक इसका कच्चापन नहीं निकल जाता। और देखिए सौते हो गया है, प्याज का कलर चेंज होगा तो मैंने इसमें हल्दी पाउडर को ऐड कर दिया। अब गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया जिससे मसाले हमारे ड्राई हैं तो जले नहीं। और थोड़ी देर हम भून लेंगे जिससे हल्दी का कच्चापन निकल जाए। और जो मैंने पल्प निकाला था परवल का उसको ऐड कर दिया है मैंने। अब इसमें आलू को डाल देंगे जो मैश करके लिया था। सब्जी मसाला, अगर आप फ्रेंड्स सब्जी मसाला ना लें तो जिस अकॉर्डिंग आप सब्जी का मेजर रखें और सारे मिक्सचर का मेजर रखें, आलू लें, उसी अकॉर्डिंग आप इसमें धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और गरम मसाला डाल सकते हैं। मैंने तीखी लाल मिर्च और आमचूर पाउडर डाला है। फ्रेंड्स मेरे चैनल पर और भी सब्जी रेसिपी अपलोड है, प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और मैंने सॉल्ट भी ऐड कर दिया और प्रेस करके कसूरी मेथी को भी ऐड कर दिया है। थोड़ा सा हरा धनिया हम अभी ऐड कर लेंगे जिससे इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा, साथ में मिक्स हो जाएगा। और थोड़ा हम बाद में यूज़ करेंगे मसाला प्रिपेयर होने के बाद। और गैस का फ्लेम मैंने लो ही रखा है, बस आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा फ्रेंड्स, ए, एक से दो मिनट ही लगेगा ये मसाला तैयार करने में। गैस का फ्लेम लो ही रखें। ये देखिए बनकर तैयार हो गया और हरा धनिया हम ऊपर से डाल देंगे और इसको कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। रियली फ्रेंड्स मैं अभी जो सीक्रेट टिप आपके साथ शेयर करूंगी, मैंने ये ट्राई करने के बाद आपके साथ शेयर किया है। जब मुझे इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं तभी मैंने आपके साथ शेयर किया है। और ठंडा होने के बाद अब इसके बीच में हम स्टफ़ कर देंगे। फ्रेंड्स आपको बहुत ही आराम से करना जिससे हमारा ये परवल बीच से बिल्कुल ये दो भाग में डिवाइड ना हो, नहीं तो कुक करने में प्रॉब्लम होगी। और देखिए अच्छे से स्टफिंग इसके अंदर हम स्टफ़ कर दिया है मैंने। और देखिए सारे बनाकर मैंने तैयार कर लिए हैं स्टफ़ करके। और ये मैंने धागा लिया है। फ्रेंड्स आप जिस धागे का यूज़ करें एकदम क्लीन होना चाहिए, फ्रेश धागे का यूज़ करें। और इस पर हम लगा देंगे। इससे क्या होगा, इसके अंदर जो मसाला है वो बिल्कुल बाहर नहीं आएगा और हमें कुक करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और फ्रेंड्स मैंने तीन टमाटर भी स्टफ़ किए हैं, मेरे घर पर सभी को बहुत पसंद है।
स्टफ़ टमाटर, तो इसीलिए मैंने लिया है। अगर आपको पसंद है ये रेसिपी, जिसको भी देखना हो मुझे कमेंट बॉक्स में बताया कि मुझे स्टफ़ टमाटर की रेसिपी भी देखनी है, तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ। चलिए अब मैंने कढ़ाई में फिर से मस्टर्ड ऑयल डाला है। आप जो भी ऑयल लाइक करते हैं उसका यूज़ कर सकते हैं, पर मैं सजेस्ट करूँगी मस्टर्ड ऑयल में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। पर जब हम शादियों में खाते हैं ना ऐसे स्टफ़ सब्जियाँ तो बहुत ही अच्छी लगती हैं, बट आपने जो तरीका अभी तक नहीं देखा होगा मैं वो तरीका आपके साथ शेयर करूँगी। आपको हलवाई भी ये तरीका नहीं कभी की, शेयर किए होंगे किसी के साथ, ना खुद वो ट्राई करते हैं, किसी ने भी आज तक ये तरीका नहीं ट्राई किया होगा जो मैंने ट्राई किया है। तो आप अभी देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करना। मैंने बीच में कटोरी में पानी रखा। अब इससे क्या होगा, अब आप सोच रहे होंगे ना कि ये मैंने क्यों किया। फ्रेंड्स, जब हम डायरेक्ट कोई भी फ्राई सब्जी बनाते हैं विदाउट पानी के, तो क्या होता है उसका ऊपर का लेयर बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है, तो खाने में वो टेस्ट नहीं आता। तो हमें क्या चाहिए, सब्जियां भी हमारी फुल कुक हो जाएं और साथ में उनको हम फ्राई भी कर लें, सेलो फ्राई भी हो जाएं। तो ये तरीका आप ट्राई करके देखिएगा। अभी फ्रेंड्स मैंने और भी टिप्स हैं जो मैं शेयर करूंगी, और इसे मैंने दो से तीन मिनट के लिए ही कवर किया। फ्रेंड्स आपको ज़्यादा टाइम के लिए नहीं छोड़ना क्योंकि इसमें पानी का यूज नहीं हो रहा, तो आप इसे दो से तीन मिनट पे ही खोलते रहें और चेक करते रहें और दूसरे साइड पलटते रहें। और आपको बहुत ईजिली करना है, आपको हैंड का यूज नहीं करना है। आप फोक या स्पून या मेरी तरह किसी भी चिमटे का यूज आप कर सकते हैं। और दो से तीन मिनट बाद मैंने फिर से खोला है। ये देखिए ऐसे आराम से आपको एक एक पीस ऐसे दूसरे साइड पलटते जाना, जिससे हर साइड से अच्छे से कुक होगा। और रियली फ्रेंड्स ये फुल कुक हो जाते हैं, ऐसे वो नहीं लगता है खाने में कि जैसे ये ऊपर का लेयर बहुत ज़्यादा हार्ड लग रहा है। और टमाटर को मैंने बाद में ऐड किया क्योंकि ये जल्दी कुक हो जाते हैं। और किस किस को स्टफ़ टमाटर की रेसिपी देखनी है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और किस किस को bharwa parwal पसंद है। ये सब्ज़ी बहुत ही अमेजिंग लगती है, रियली आप ट्राई करेंगे नान के साथ, मिर्ची रोटी के साथ, दाल चावल के साथ। और देखिए मैंने ये बहुत थोड़ा सा सॉल्ट लिया है, वन फोर्थ से भी कम है, और मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला है इसमें, थ्री से फोर टीस्पून जितना, और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अभी बताती हूँ मैं इसका यूज़ क्यों करूँगी और कैसे करना है। रियली आप ये ट्रिक ट्राई करके देखना। ऐसे क्या होता है ना, जब हम कोई भी स्टफ़ सब्जी खाते हैं तो ऊपर से वो थोड़ा फीकी लगती है, क्योंकि जो अंदर स्टफिंग होती है अगर वो निकल जाती है तो वो फीका लगता है। तो अगर आप ये ट्रिक करेंगे फॉलो तो ऊपर से भी इसमें बराबर से सॉल्ट लगेगा। अगर आपका स्टफिंग इसमें नहीं भी होगी या कम क्वांटिटी में होगी, निकल गई होगी आपको ये सेलो फ्राई करने में, तब भी इसमें प्रॉपरली आपको नमक का फ्लेवर आएगा। बट आपको नमक की क्वांटिटी थोड़ा कम कर देनी है, जो आप स्टफ़ करें, मसाले यूज करें उसमें थोड़ी कम कर दें क्वांटिटी को।
और देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती, आप थोड़ा थोड़ा करके डाल दें। और ये अभी पानी जो है स्टीम होके निकल जाएगा, आप इसका टेंशन न लें, बट इसमें प्रॉपरली नमक आ जाएगा। है ना अमेजिंग ट्रिक, आप एक ट्राई करके देखिएगा, ये ट्रिक आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, अगर आपको अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और चलिए इसे एक से दो मिनट हम और ऐसे ही कवर करके कुक करेंगे। फ्रेंड्स आपको थोड़ा टाइम लगता है, आप दो से तीन मिनट से ज़्यादा इसे कवर करके ना कुक करें, नहीं तो जलने के चांस रहते हैं। और देखिए तैयार हो गई है। और अब आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। आप इसे मिस्सी रोटी के साथ, नान रोटी के साथ, प्लेन रोटी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। और फ्रेंड्स मैंने अभी धागे नहीं निकाले हैं, कंप्लीटली ठंडा होने के बाद इन्हें आप ईजी से निकालें। मैं भी वही करूँगी, अभी गर्म है इसलिए मैंने नहीं निकाले, बहुत ईजी से निकल जाते क्योंकि गांठ आपको नहीं लगाना है, ओनली इस पर आपको बस लपेटना है। और देखिए बनकर तैयार हो गया है हमारे स्टफ़ परवल। आपको कैसी लगी मेरी ये रेसिपी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अगर अच्छी लगी हो, कमेंट भी कर मुझे बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना, जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और भी सब्जी प्लेलिस्ट बना हुआ आप चेकआउट कर सकते हैं, जो मैंने बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप बनाई हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर सपोर्ट ज़रूर करें। Thanks for watching my video. Love you to family.